हिमाचल प्रदेश के विश्वसनिय ज्वेलर पूशिन ज्वेलर सोलन कोरोना संकट के दोरान फ्रंट लाइन में लड़ाई लड़ रहे डॉक्टरों की वेतन में कोटोती किये जाने पर कॉंग्रेस प्रदेश महा सच्चिव सुनील शर्मा ने आरोप लगाया है कि हिमाचल प्रदेश में जहराम सरकार बिना सोचे समझे काम कर रही है जो जनता सरकारी मुलाजिमों के लिए हताशक कारण बनी हुई है हिमाच्चल प्रदेश में भाच्पा सरकार बिना सोचे समझे ऐसे काम कर रही हैं जो कि जन्ता के लिए सरकारी मुराजमों के लिए बिलकुल हाताशा के कारण बने हुए है सुनील शर्मा ने सरकार कानुबंद पर काम कर रहे हैं डॉक्टरों के साथ वहवार पर निंदा जाहिर की है स्वास्य सुभिधाओं को मजबूत करने के लिए मेडिकल एक्विप्मेंट्स को अच्छा करना चाहिए तुनिश्चित करना चाहिए बड़ी हैरत अंगेश मुख्यमंत्री जैराम ठाकुर जी ने ये आदेश दिये हैं कि डॉक्टर्स की तनखा काटी जाएगी जो अनुबंद के उपर चिकर्सिक काम कर रहे हैं उनकी तरखा काटी जाएगी बहुत ही शरम और निंदा का विशे है उन्होंने कहा कि जैराम सरकार को चाहिए था कि निस्वार्त भाव से महामारी के नाजुक दौर में सेवा दे रहे डॉक्टर्स का मनुबल बढ़ाने के लिए किसी योजना का गठन करें परंतु सरकार द्वारा डॉक्टरों की वेतन में कटोती करना एक बहुत ही शरमनाक विशे है एक आगा है और हिमाचल प्रदेश की जनता जो है 2022 में आपके जो तौबल की फरमान है और जो बिना सोचे समझे आप कारे कर रहे हैं उसका जवाब देगी और मैं अरुवंद के जो डॉक्टर हैं कॉंग्रेस पार्टी उनके साथ खड़ी है और इस आदेश का इस फरमान क कातुबली की फरमान का हम विरोध करते हैं और जैराम सरकार को आगा करते हैं कि अपने इस फैसले को बापिस लें क्योंकि डॉक्टर जो है इस वक्त अपने जीवन की परवाह किये बगायर अपने जीमवार्यों को पूरा कर रही है और उनको और होसला बढ़ा जाए और उ आपके स्वास्थिक अप्रहरी श्री बाला जी हॉस्पिटल कांगरा हिमाचल